देश को संकत में डाल कर भाजपा बचा रही है कंगना का घर देश में कोरोना संक्रमन बहुत तेजी से बढ़ता जा रहा है भारत कोरोना संक्रमन मामले में दुनिया भर में दूसरे नमबर पर है क्या कोरोना से लड़ने के लिए प्लान बदलना होगा? क्या को रुकने के लिए नई स्ट्राटेजी लानी होगी? क्या कोरोना वैक्सीन में देरी खतर नाख हो रही है? इन सवालों का जवाब आज हर देशवासी जानना चाहता है हर दिन आने वाले कोरोना आकड़े एक लाग का आकड़ छुने के करीब है भारत संक्रमन के मामले में दुनिया का दूसरे नंबर का देश बन गया है हर रोज लगभग एक लाख लोग संक्रमित हो रहे हैं हर रोज हजारों लोग मर रहे हैं चीन के साथ तनाव बढ़ता जा रहा है चीनी सेना भारतिय सीमा के अंदर घुस आई है किसानों के खुदखुशी के मामले बढ़ते जा रहे हैं देश की जीडिपी गिरती जा रही है गोल्ड मैन ने अनुमान लगाया है कि भारतिय जीडिपी ग्रोथ रेट 2020 से 2021 में माइनस 14.8 फीसद रहेगी रेटिंग एजनसी फिच ने अनुमान लगाया है कि इस वित्य वर्ष यानी 2020 से 2021 में भारतिय अर्थ्वेविस्था में 10.5 फीसदी की भारी गिरावट आ सकती है यानी जीडिपी ग्रोथ माइनस 10.5 फीसदी रहेगी देश को संकट में डाल कर भाजपा सरकार कंगना का घर बचाने में लगी है यही भाजपा का देश प्रेम है